and automobile owner reduce his monthly petrol consumption when price went up जब प्राइज जो है वो चला जाता है तो अपने जो उसका automobile का जो consumption है ना प्रेट्रोल का वो reduce कर देता है मतलब यहां बात करने expenditure की तो expenditure क्यों होगा? consumption, consumption आपका जो है consumption into price तो जैसे से price बढ़ेगा, consumption का मुतर रहेगा overall उसको क्या करना है अपना जो expenditure उसको control करना है तो जैसे price consumption relationship is as follows तो price और consumption की relationship देगे हां देगे, first उसमें दिया है price यह वाला तो price 40 था तो वो कितना लीटर ले रहा है? एक मंत में 60 लीटर, price अगर 50 हो गया तो उसने price कम कर दिया, अपना consumption कम कर दिया, 48 कर दिया, यहां पर price बढ़ा 60 हो गया, तो 40 हो गया आपर, तो कि जैसे price बढ़ ला है, consumption जो है, उसका कम हो रहा है, इव तो price goes up 80 लीटर, 80 लीटर जो है price चला दाता है, तब बताना है कि उसका expected consumption कितना होगा, इन लीटर से आपको यहां पर बताना है, तो यहां पर हमारा हो जाएगा, देखो, तो कि यहां अगर आप धान देंगे, यहां पर, यह वाले portion में 32 से कम value आने चाहिए, 32 से कम value देंगे, तो यहां पर आपको धान रखना है, अगर आप इन दोनों का multiply करेंगे, तो कितना अगर 2400, क्योंकि यहां पर जो है, वो expenditure से, इसको आप multiply करेंगे, तो कितना आ रहा है, अगर आप इसको देंगे, तो यह भी 2400 आ गया, इसको multiply करेंगे, तो यह भी कितना आ रहा है, आपको 2400 आ रहा है, ठीक है, अगर X लीटर कंजम्शन है, तो हमारा क्या हो जाएगा, X लीटर कंजम्शन देतेंगे, 80, इन्टू, X लीटर कंजम्शन, इन दोनों की वैलू कितना आना चाहिए? 2400 यहाप रानी चाहिए, 2400, 80 X की वैलू 2400, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं, कि ये value X की value कितनी आजाएगा X is equal to हमारा हो जाएगा 2400 divided by 80 अगर आप इसको divide करें तो कितनी value आ रही 30 liter means अगर price जो हो जाएगा 80 liter 80 रुपीज पर liter हो जाएगा देन दा जुसका जो consumption है मंदली consumption क्या हो जाएगा 30 liter सकते हुआ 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 है